सब्सक्राइब कीजिए the special teacher channel को और इस बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल the special teacher में। मैं हूं आपका दोस्त गुरविंदर पाल शर्मा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक न्यू वैकेंसी की, जो कि हरियाणा के अंदर स्पेशल एजुकेशन के फील्ड में आई है। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलेंगे उसी अपडेट पर, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो आप मेक श्योर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और आप हमें सोशल प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो कर सकते हैं, उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो स्पेशल एजुकेशन की आज की इस वैकेंसी के बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, Haryana welfare society for persons with speech and hearing impairment Panchkula ने एक नोटिफिकेशन जारी की है और उसमें एक रिक्वायरमेंट है faculty for special education RCI courses full time Panchkula के अंदर है। ये फिक्स सैलरी है पर मंथ थर्टी थाउजेंड। कौन इसके लिए एलिजिबल है तो देखते हैं। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन में मास्टर्स है सोशल साइंस के साथ, ह्यूमैनिटीज़ के साथ या साइंसेस के साथ, और इसके साथ में अगर आप एम एड स्पेशल एजुकेशन है एच आई से और इसके इक्विवेलेंट है with two years of experience post qualification of teaching in special educa-, special school for children with hearing impairment और teaching in R C approved long term programs, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। फर्स्ट क्वालिफिकेशन बताई है, मास्टर्स होनी चाहिए आपके पास सोशल साइंस में, ह्यूमैनिटीज़ में और साइंस में। सेकंड आपके पास एक ऑप्शन है कि अगर आप एम एड एच आई से हैं और दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसके अलावा B Ed special education H I से हैं और आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है, फाइव ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस आपकी एजुकेशन के बाद, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। या अगर आप डी एड एच आई से हैं और आपके पास आफ्टर योर क्वालिफिकेशन दस साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसके साथ ही आपका आर सी आई में रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। प्रेफरेंस उसे दी जाएगी जिसके पास इंडियन साइन लैंग्वेज की नॉलेज प्रोफिशिएंसी होगी। ठीक है। It is notified for the information of all concern that the above said agreement is on purely contract basis under C S R. दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये जॉब रहेगी, तो इसकी सैलरी थर्टी थाउजेंड पर मंथ रहेगी। ठीक है। तो अगर आप इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको ये वाला, अ, हमारे टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो बस इतना ही। Thanks watching the video, have a great day.